नधीरेस गयमा काकशा 12, 11, 12 के लिए हंदी में व्याकरण का विशय अभिवयक्ति और मार्ञम ये पढ़ा रहे हैं अभि विवयक्ति हता है अपने वічारों को प्रकट करना और मार्ञम हम किस-किस तरीके से अपने वीचारों को प्रकट कर सकते हैं अपनी बात दूसरों तक पहुंचा सकते हैं तो यहां पर उससे संबंदित प्रश्न हैं कक्षा 11 और 12 यह दोनों में पांच नमबर का प्रश्न आते हैं तो पांच नमबर के प्रश्न आप अच्छे तरीके से तयार कर सकते हैं देख कर यह एक्स्टा ओर्रिनरी हैं तो अगर इनको बार बार वीडियो को सुनेंगे तो भी आपका ये चेप्टर अच्छे तरीके से तयार हो जाता है तो कुछ एक जो क्योंशन है उन में से यदि आप इनको अच्छे तरीके से तयार करते हैं तो आपके पांच नंबर पूरे पक्के होते हैं सबसे पहले बात है यहाँ पर मुद्रित माध्यम कौन कौन से होते हैं इसमें प्रश्न और उत्तर दोलों साथ साथ मिलेंगे आपको मैंने अलग से यहाँ पर नहीं लिखा है मुद्रित माध्यम कौन से होते हैं अभी मैंने बताया कि अभिवेति के माध्यम होते हैं किस प्रकार से हम अपने विचारों को प्रकट कर सकते हैं और मुद्रित होता है छपा हुआ तो जैसे ये मैंने लिखा हुआ है तो ये लिखा हुआ माध्यम है मुद्रित माध्यम है तो मुद्रित माध्यम कौन-कौन से हो सकते हैं समाचार पत्र, पत्रिकाएं, होर्डिंग्स वगेरा जो होती है, जैसे होर्डिंग लगी होती है, पंफलेट होते हैं, तो वो सभी बुद्रित माध्यम में आते हैं दूसरी बात है, फ्लेश या ब्रेकिंग न्यूज क्या होती है? कि जो कोई खबर सबसे पहले दर्शकों तक पहुंचे, उसे हम फ्लेश या ब्रेकिंग न्यूज कहते हैं, सबसे पहले जैसे ही फ्रेटना धड़ी होती है, और उसी समय उसे प्रसारिच कर दिया जाता है, उसी समय उसे रिपोर्टर के द्वारा अध्यामा जो एंकर होता है, वो लोगों तक पहुंचा देता है बात, तो उसे हम कहते हैं फ्लेश या ब्रेकिंग न्यूज, उसके बाद है ड्राइ एंकर, जब एंकर, आप कभी टीवी देखते हैं, तो टीवी में जो न्यूज देने वाला है, उसे हम कहते हैं एंकर, जब एंकर के पास में घटना संबंधित कोई द्रिश्य नहीं होता, और वो उस घटना स्थल पर जो रिपोर्टर होता है, उस रिपोर्टर से मिली जानकारी के अभार पर जो खबर देता है, उसे ड्राइ एंकर कहते हैं, जो घटना स्थल की जानकारी देने वाला है, उस व्यक्ति को ड्राइ एंकर कहते इसकी appropriate definition क्या होगी बिना द्रिश्य जानकारी देने वाले एंकर को dry anchor कहते हैं phone in phone के माध्यम से कोई घटना स्थल पर कोई भी घटना घटित हुई phone के माध्यम से उसके बारे में लोगों तक जानकारी पहुचाना उसे phone in कहते हैं इसके बाद है live किसी भी घटना स्थल से घटना का सीधा प्रसारिद करना जैसी जैसी जो जो घटना घटित होती है उन्हें वैसा का वैसा लोगों तक पहुचाना उसे live कहते हैं इसके बाद है जन संचार के माध्यम बहुत सारे माध्यम में जिसमें से मैं बताया है radio, television, internet इसके बाद में कोई पंफलेट है या फिर speeches होते हैं जो कोई गपता जो भाशन देने वाले होते हैं वह भी जन संचार का माध्यम में लोग घर घर जाकर लोगों को जागरिम करते हैं रंग मंच है, रंग मंच के द्वारा भी लोगों को जागरूप किया जा सकता है तो यह जन संचार के माध्यम है इसके बाद है इंटरनेट पर जो है इंटरनेट की क्या क्या सुविधाई हैं इंटरनेट पर जो समाचार देते हैं उसकी क्या सुविधाई हैं तो इंटरनेट पर सूचना को पढ़ लिख और देख सकते हैं पढ़ भी सकते हैं लिख भी सकते हैं और देख भी सकते हैं और बाकी क्योशन आगे सुनिए विध्वान से رेडियो श्रव्य माध्यम है श्रव्य मतलब जिसको केवल सुना जा सकता है देखा नहीं जा सकता है रेडियो केवल श्रव्य माध्यम है इसमें स्वर, ध्वनी और शब्दों का मेल होता है नाइफ कॉइंट है वो कैसा माध्य में? द्रिशी श्रव्य माध्य में. उसको हम देख भी सकते हैं और सुन भी सकते हैं. नेक्स और आज के लिए लास्ट पॉइंट है वो है रेडियो दूरदर्शन दोनों के जैसे जो समाचार पढ़ने वाले होते हैं. उनके लिए क्या खास बात होनी चाहिए? उसका समाचार किस प्रकार से टाइप किया जाना चाहिए? टाइप को हिंदी में कैसे है? तंकन. कि उनका जो समाचार है, वो किस प्रकार से टंकित होना चाहिए? उसके बारे में है कि रेडियो और समाचार, दूरदर्शन के समाचारों की भाशा शाली, भाशा जो है, वो सरल होनी चाहिए, कोई अलंकारिक शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाना चाहिए, ना ही समासिक श प्रयोग नहीं किए चाहिए, इसके साथ ही, जैसे अगर शब्दों मेहीं जो कोई गिंती गडर लिखनी है, अगर एक से दस तक गिंती लिखनी है तो ऑसे भी लिख सकते हैं, उसके बाद में अगर यूँ लिखना है 1515 तो उसके लिए शब्दों का प्रयोग होना चाहिए एक हजार ऐसे करके लिखा जाना चाहिए इस प्रकार से तो यह होगी रेडियो और समाचार दूर दर्शन के समाचारों की भाशचारी इसको एक बढ़ रिवाइस करवा देती हूँ आप इसको सुनते रहें तो भी आपको क्योश्चन हो याद हो जाएंगे मुद्रित माधम कौन-कौन से होते हैं समाचार पत्र, परपत्री काएं, उसत के आदि फ्लैश याप डेकिंग न्यूज क्या है सबसे पहले दर्शकों तक पहुचे समाचार को फ्लैश याप डेकिंग न्यूज कहते हैं ड्राइ एंकर, जिस एंकर के पास घटना स्थल से संबंधित द्रिश्य नहीं होते और वो बिना द्रिश्यों के जब लोगों को जानकारी देता है, उसे ड्राइ एंकर कहते हैं. फोन-े किसी घटना स्थल से मिली जानकारी देना फोन-े कहलाता है, लाइव कहलाता है, जैंसन चार के माधन कोन-कोन से होते हैं, रेडियो, टेलिवीजिन, इंटरनेट, रंग माच्य आदी, रंग इंटरनेट की सुचना को क्या किया जा सकता है, पढ़ा, लिखा और देखा रज़ते हैं। ने बादा.